ओम नमे सिवाय दोस्तों आपका मेरी चानल भक्ती की मोर्टी में स्वागत है आज मैं सती रेणुका की कहानी लेकर आएं हूँ पोरानिक काल की बाठ है एक सब्त रिसी भ्रगु के वनसज थे जम दगनी उनके पिता का नाम रिसी का था और माता राजा गादी की पुतरी सत्यवती थी जब बड़े हुए तो उन्होंने राजा प्रसंचीत की पुतरी रेणुका से साधी का प्रस्ताव रखा जिसे राजा ने स्विकार कर लिया दोनों का विभाग हो गया उसके बाद उनके यहां पांट संतावों ने जन मिलिया जिनके नाम रुखमवान, सुखेड, वसु, विसुमानस तथा रामबद्र थे जो बाद में परसुराम कहलाए रेणुका एक सती साध्वी पती रता थी इसके कारण में कच्चे घड़े में नदी से पानी भर लाती थी एक बार में नदी से पानी लेने गई तो उनका ध्यान रत से जाते गंधर्वों की तरफ गया तो तुरंथी उनका घड़ा नदी के पानी में मिल गया वे डर के कारण वापस नहीं जा सकी और वहीं बैठ गई जब रिसी जंदगनी को यह पता लगा तो उन्होंने अपने पड़े पुत्र को अपनी मा का सिर काटने को कहा तो बेटे ने मना कर दिया ऐसे ही उन्होंने अपने चार बेटों को अपनी मा का सिर काटने को कहा, तो सबने मना कर दिया, तो रिसी ने उन्हें सराब दिया, तो वे पत्थर के बन गई, जब राम भदर बहार से आए, तो पिता ने उन्हें भी वही आग्या दी, राम भदर पित्र भगते थे, उन्हों पर सुराम जी ने अपने पिता से तीन वर्दान मांगे, माता को पुनर जिवित कर दो, उन्हें अपने पुनर जिवित होने का ज्ञान ना रहे और सभी भाई चेतना युक्त हो जाएं इस वर्दान को देते हुए उनके पिता ने कहा कि तुम्हारा एक वर्दान पूरा नहीं हो सकता, मैं तुम्हारी मा को जिवित नहीं कर सकता हूँ, क्योंकि यह है प्रकर्ति के नियम के विरुद होगा, किन्तु 21 दिन के बाद तुम्हारी मा रेणुका तुहें दर्शन माता रेणुका का मंदिर मध्य परदेश के खंडवा जिले के समीप चैगाओं देवी में है, माननेता है कि यहां चैत्र मास सुक्ल पक्स की चतुर दसी के दिन माता रेणुका का स्वम प्रकट होती है, इस दिन रेणुका की प्रतिमा एक फिटकी हो जाती है, इस दिन मात माता रेनुका का दर्शन करने का बड़ा महत्वूत होता है। इस दिन भक्त अपनी मनोकामना को लेकर माता दर्बार आते हैं। ऐसा कहा जाता है। आज से 500 साल पहले माता रेनुका की प्रतीमा इस मंदीर में स्वम ही प्रकट हुई थी। जो भक्त सच्चे मन से माता के दर् कामना को होती है।